हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक टू आवर यूटूब चैनल मैं प्रेम भाटिया आपका स्वागत करता हूं तो आर्टी पीसी आर एप के बारे में जानने से पहले हम इसको इस्टॉल कर लेते हैं तो सबसे पहले हम जाएंगे गूगल प्ले स्टोर में और यहां हम टाइप कर लेते हैं एप डाउंडोल हो गई है इसको ओपन कर लेते हैं और टर्म एंड कंडिशन को एकसेप्ट कर लेते हैं एप ओपन होने के बाद यह मोबेल नंबर मांग रहा है तो हमें पहले जो डिस्टिक्स ऑथरिटी है वहां से अपने मोबेल नंबर को ऑथराइज कराना है और उसके बाद यह OTP आएगा और OTP के बाद आप इस एप को चला पाएंगे अगर आपके पास रजिस्टर्ड मोबेल नंबर है नहीं है तो भी आप इस एप को चला सकते हैं इसके लिए आपको थोड़ा वेट करना पड़ेगा वीडियो के अंत मैं बताऊंगा कि आप किस होती है उसको हम कंप्लीट करेंगे किसी भी पेसेंट की एसर अरफ आईडी जनरेट करने के लिए आपको एड न्यूपेसेंट पे क्लिक करना होगा इसमें पूछ रहा है कि आपके पास डॉक्टर का प्रिस्क्रिप्शन है या नहीं है अगर मैं नो पे क्लिक करूंगा तो हमारे पास यह ऑप्शन आ जाएगा कि गाइडलाइन के अनुशा डॉक्टर का प्रिस्क्रिप्शन होना अनिवारी है इसके बिना आप फॉर्दर नहीं बढ़ सकते आगे ठीक है तो वापस क्लिक करता हूँ एड न्यूपेसेंट पे हमारे पास डॉक्टर का प्रिस्क्रि और इसके बाद मैं चाहूं तो इसको OTP बेश सकता हूं इस पेसेंट के मोबाल पे और उस OTP को हमने यहां रखना है और उसके बाद यह मोबाल नंबर कंफर्म हो जाएगा किन्तो इस समय कई बाद नेटर्वर्क की वज़े से या सेंपल अधिक होने की वज़े से इसमें का करने के लिए गोर्मेंट ने इसकी OTP का ओप्सन दिया है तो मैं क्लिक करता हूं इसकी OTP तो हमारे पास यह ID जनरेट हो गई अब हमें इसको आगे जो भी फर्म फील अब करना है वो बढ़ सकते हैं ठीक है तो जो मोबाल है वो पेसेंट से बिलों करता है या फेमिली से तो मैं करता हूं सेल्प पेसेंट का विलेज कौन सा है तो मैं पर देता हूं जोदपूर स्टेट है राजस्तान डिस्टिक्स है जोदपूर और पेसेंट का एडरस के 337 गांधी नगर ठीक है पिन कोड बढ़ना है 342001 एज मान लेते हैं 25 जंडर मेल नेशनल एटी इंडियन है और आरोगे से तो एप है या नहीं है अगर है तो यस करना है नहीं है तो नहीं करना आथा इस मोबाल इस पेसेंट के मोबाल पे ये एप है या नहीं है तो मैं इसको नो कर देता हूं फिर बढ़ना है आधार नंबर आधार नंबर नहीं है चाहे तो बढ़ सकते हैं नहीं तो नहीं बढ़ सकते हैं मैं हमान लेता हूं एक ऐसे ही मैं आधार नंबर डाल लेता हूं टू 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 थ्री ऐसे करके मैं एक आधार नंबर डाल लेता हूं ठीक है अब हम इसको बढ़ जाते हैं तो हमारे पास sample कौन सा है hac期 आ नेजल स्वाभ है qualcा स्वाब है या फिर दी येरल या ईटी है मतलब जो ब्रॉणको अल fire या फिर एंडो ट्रेक्षिक्ष और परेस्पारेट कौन सा स्वाफ को क्लिक करता हूं आठीस तारीकह सिंपल है और इसको मैं sample ID का नाम देता हूं A101 और आगे बढ़ जाता हूं और इसके बाद patient की category में किस category मार रहा है तो मान लीजिए मैं किसी भी category में नहीं आ रहा हूं तो मैं इसको other पे click कर रहा हूं और फिर आगे बढ़ जाता हूं patient को symptom है या नहीं है अगर मैं patient की symptom को yes करता हूं तो यह कौन से symptom है इसको आपको click करना पड़ेगा डाइडिया है noise है या vomiting है कोई भी जो भी है वो click कर सकते हैं और कब है कब से आपको यह symptom है इसकी आपको dead burn है और which of the above mention was first symptom इन में से कौन सा symptom first symptom है तो मैं इसको no करता हूं ठीक है फिर हम आगे बढ़ जाते हैं और फिर कोई pre-medical condition है जैसे डाइबिटिक है, heart disease है या फिर hypertension है तो आप इसको fill up कर सकते हैं फिर immune compromise condition अगर कोई immune weak है तो इसमें आपको yes करना है नहीं तो no कर सकते हैं और कोई भी condition है तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं फिर हमाँ आगे बढ़ जाते हैं पेश्ट को Australize किया हुआ है या नहीं है तो मैं इसको no करता हूं फिर doctor का नाम बढ़ना है डोक्टर का नाम compulsory है आपको बढ़ना यह बढ़ना है तो डोक्टर का नाम बढ़ देता हूं और के एक में से क्लिक कर सकते हैं माली जी अमने इसको जोदपुर ही बेजा है सेंपल टेस्ट करने के लिए तो हमें जोदपुर क्लिक कर लेना है पूर यह जोदपुर एसनल मेंडिकल कॉलिज फिर यहां आप सेव कर सकते हैं और इसके बाद सेव करने के बाद यह आईडी आपको म इसके बाद हम वापस आते हैं तो यहां आप देख रहे हैं फर्स्ट ऑप्शन है एड न्यू पेसेंट को न्यू पेसेंट के लिए है अगर किसी पेसेंट का पहले टेस्ट हो रखा है तो रिपीट टेस्ट में इसकी एंट्री हो गई इनकंप्लीट फॉर्म में जो भी किसी वज़े से फॉर्म इनकंप्लीट रह गया है नेट की वज़े से फॉर्म फॉर्म बंद हो गया है या फिर कोई फॉर्म कॉल आ गया है या बैटरी लोग गया है तो फॉर्म इनकंप्लीट में चला जाएगा बिना सब्मीशन के तो अभ आपको वापस भरा हुआ । जो भी this बाकि यह वो आप भर सकते हैं ठीक है तो incomplete में आप farma जाएंगे करेंगे एडिट कर सकते हैं या फिर डिलिट mad하다 है तो यह पर या फिल्यटि आप सब्दाइब याप्स मिलने के बाद यह आपको वापस नेट होगा वो आपको वापस मिलने के बाद यह अपने अपने और यहां पर जीरो आ जाएगा और अगर आपको वापस वही फर्म देखने हैं तो वहां पर जो आपने फर्म भरें अभी तक वो उसकी सारी डिटेल व्यू फर्म में आएगी मान लीजी हमने 28 तारीक हो जो भी फर्म भरें उसकी सारी डिटेल यहां सर्च करेंगे तो हमें सारी डिटेल यहां पर मिल जाएगी आज की डेट में यह सारे फर्म हमने भरेते उसकी सारी डिटेल हमको यहां मिल जाएगी मैं यह किसी एक फर्म को सलेक्ट पर देता मान लीजी इस फर्म को हमने सलेक्ट किया है तो इस फर्म को हमें PDF के रूप में हमारे पास आ जाएगी यह सारी यहां आप डाउनलोड कर सकते हैं अगर आपको जो यह फर्म भरे हैं वो सारे एक साथ आपको डाउनलोड करने हैं तो अब आप क्या करिएगा यहां help में चाहिएगा और यह जो आपको एक website का इडर्स द सकते हैं तो यहां आप ऊपर जो तीन लाइन दीखे यह यहां पर क्लिक करेंगे तो सब से नीचे से से किंड ऑप्शन है सेंटर यह सेंपल क्लेक्शन यहां पर क्लिक करेंगे तो यहां नीचे जो फॉस्ट ऑप्शन दिक्ञाए डाउनलोड jest sirf या PDF excel यहां आपको यह शर आप डाउनलोड कर सकते दूसरा और यहां जो डिटेल मैन्यूल है नीचे देख रहे हैं ब्लू कलर में तो यहां आप क्लिक करेंगे तो डिटेल मैन्यूल आपको सारी ओपन हो जाएगी यह अभी हमने जो बताये था सारा इस पीडियेप में मिल जाएगा एप को किस परकार स से इसमें आपशन आएगे वह सारा इस पीडियेप फाइल में आपको मिल जाएगा जैसा कि मैंने शुरू में कहा था कि अगर आपका मोबाइल नंबर रजिस्ट्रेड नहीं है और आप चलाना चाहते हैं तो आप चला सकते हैं इसके लिए आपको जो भी एप यूजर है अ ओटीपी जाएगा और उस ओटीपी को आप जो एप यूजर है जिसका मोबाइल नंबर रजिस्ट्रेड है उस ओटीपी को आप उनसे लेकर अपने एप में उस ओटीपी को डालेंगे तो उसकी एप की तरह या उसकी आइडी से आपके फॉन में भी वह चलता रहेगा एप और आप इस तरह किसे आइडी जनरेट करके चला सकते हैं एक से अधिक मोबाइल में